दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे तमाम भर्तियों की लेटेस्ट अपडेट के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं, किसी भर्ती संबंधित कोई भी जानकारी होती है आप सभी को online Adda for study channel के माध्यम से दे दी जाती है। उसी क्रम में अगर बात की जाए तमाम भर्तियों की लेटेस्ट अपडेट को लेकर, लेकिन उससे पहले आप सभी करते हैं वीडियो को लाइक, साथ ही शेयर और चैनल को सब्सक्राइब। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले हम बात करेंगे UPSSSC PET की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु प्रकाशन की है। अगर आप इन बुक के साथ में प्रिपरेशन करते हैं तो आप 80 से लेकर 90 परसेंटाइल तक नंबर बड़ी आसानी से ला सकते हैं, जिसमें आपको 2200 से ज़्यादा क्वेश्चन देखने के लिए मिलते हैं। दो प्रीवियस ईयर सॉल्व पेपर भी आपको देखने के लिए मिलते हैं। इस बुक को आपके सिलेबस और पैटर्न के आधार को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है, जिससे कि आप जो भी पढ़ें अपने पैटर्न के आधारित पर ही पढ़ें। इसमें आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के साथ साथ मिलते हैं मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन, जो कि आपकी परीक्षा में आने के लिए संभावित हैं। सभी क्वेश्चन की आप सभी को उत्तर माला देखने के लिए मिलती है। साथ ही उत्तर माला के साथ आपको दिए जाते हैं व्याख्यात्मक उत्तर, जिससे कि आपके क्वेश्चन गलत ना हो। अगर आप अपनी तैयारी और भी बेहतर बनाना चाहते हैं तो UPSSSC PET के लिए चक्षु प्रकाशन की Guide प्लस Practise Sets को भी परचेज कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आप चाहें तो AMAZON या FLIPKART से ले सकते हैं या फिर अपने नज़दीकी स्टोर से। लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है। शुरुआत करेंगे सबसे पहली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश में निकली TGT PGT भर्ती को लेकर। आप जानते हैं कि TGT PGT भर्ती का विज्ञापन 4200 पदों पर जारी किया गया है। आवेदन करने वाले छात्रों की संख्या की अगर बात की जाए तो ये कहावत बिल्कुल सही होगी, एक अनार सौ बीमार। और यहाँ पे तो कम से कम लाखों में बीमार देखने के लिए मिल रहे हैं और पदों की संख्या बहुत ज़्यादा कम है, क्योंकि 14-15 लाख आवेदन के ऊपर अगर हम पदों की संख्या 4100 कुछ समझेंगे तो यहाँ पे इस बात को कहने में कोई दो राय नहीं है कि बहुत बड़ा कॉम्पिटिशन होने वाला है। इसी बीच सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से 26 अगस्त 2020 को कहा गया था कि उत्तर प्रदेश के अंदर जो भी तदस्थ शिक्षक हैं उन सभी के पदों पर शिक्षक भर्ती के माध्यम से विज्ञापन जारी किया जाए। सेम ऐसा ही कोई आदेश आपको शिक्षा मित्रों के बारे में सुनने के लिए मिला होगा, मैं जानता हूं, लेकिन शायद आप सभी को ना पता हो तो बता दें कि शिक्षा मित्रों के आदेश के क्रम में उन्होंने ये बताया था कि जो भी शिक्षा मित्र टीईटी क्वालिफाइड नहीं है उन सभी के खाली पदों को सरकार भरे। सरकार ने शिक्षा मित्रों को तो नहीं हटाया, क्योंकि उनकी यहाँ से कहने की नुकसान हो सकता है आगामी भविष्य के लिए, लेकिन उन्होंने इस बात को समझा कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश में 1,37,000 शिक्षा मित्रों की भर्ती कर दी। ये बात आप सभी के लिए काफ़ी बेनिफिशियल साबित हुई, क्योंकि उत्तर प्रदेश में दो बड़ी भर्तियों के विज्ञापन जारी हुए। अब ऐसा ही एक आदेश शिक्षा मित्रों की तरह तदस्थ शिक्षकों के बारे में दिया था कि 22,000 तदस्थ शिक्षकों के जो पद खाली हैं उन पर शिक्षक भर्ती के माध्यम से विज्ञापन जारी किए जाएं, दो साल पहले सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से। अब सरकार क्या कर रही है आप सभी यहाँ से देख सकते हैं, क्योंकि तदस्थ शिक्षकों को लेकर योगी सरकार की तरफ से रातों रात फैसले लिए जा रहे हैं। कल मैंने आप सभी के लिए कटिंग के माध्यम से जानकारी दी थी, तो उस समय अभ्यर्थियों का कहना था कि सर ऐसी जानकारी अभी तक सरकार के माध्यम से नहीं मिली। कल आप सभी ने हिंदुस्तान की कटिंग को देखा था, आज आपके सामने देखने के लिए मिलती है दैनिक जागरण के अंदर। बिल्कुल मामला सही है। मामला ये है कि तदस्थ शिक्षकों को लेकर योगी सरकार की तरफ से राहत देने की तैयारियां हैं। भले ही सुप्रीम कोर्ट का आदेश कोई भी हो, सरकार उसके अगेंस्ट जाकर यहाँ पे कहीं ना कहीं कोई राहत देने की तैयारी कर रही है।
नीचे लिखा हुआ है कि शासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक कॉलेज में कार्य करने वाले तदर्थ शिक्षकों को बड़ी राहत देने की तैयारियां हैं। सीएम योगी ने उच्च स्तरीय बैठक के अंदर शिक्षकों का रास्ता खोजने का जो निर्देश है वो अफसरों को दिया है। दिसंबर 2021 में आए शीर्ष कोर्ट के आदेश के विधि विभाग में राय ली जा रही है और साढ़े चार हजार से अधिक एडेड माध्यमिक विद्यालय में करीब 2000 तदर्थ शिक्षक तैनात हैं। सुप्रीम कोर्ट ने अपने आदेश में बताया है कि 22,000 से ज़्यादा तदर्थ शिक्षक हैं जिनका आंकड़ा उन्होंने अपने ऑर्डर में मेंशन किया है। तो समाचार पत्र में जो जानकारी बताई जा रही है वो जानकारी बिल्कुल भी विश्वसनीय नहीं हो सकती है, क्योंकि एक तरफ सुप्रीम कोर्ट ने एक आंकड़ा दिया है तो सुप्रीम कोर्ट के पास मनगढ़ंत आंकड़ा नहीं हो सकता है। कोई आंकड़ा सरकार ने तो दिया होगा, उसी के आधार पर जानकारी है। नीचे लिखा हुआ है कि 2000 तदर्थ शिक्षकों को तैनात सुप्रीम कोर्ट संजय प्रकरण को लेकर तदर्थ खत्म करने का आदेश दिया था। लिखा हुआ है कि भाई सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि उनकी जो नियुक्तियां वो खत्म कर दी जाए। कोर्ट के निर्देश पर माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने उत्तर प्रदेश TGT PGT भर्ती का विज्ञापन जारी किया, जिसकी लिखित परीक्षा के अंदर तदर्थ शिक्षकों ने आवेदन किए और आवेदन के बाद में लगभग 126 को ही यहाँ से भारांक दिया गया। 1300 से अधिक जिला विद्यालय निरीक्षकों के माध्यम से यहाँ पर सही नहीं माना गया। दिसंबर 2021 में कोर्ट के निर्देश पर TGT और PGT के लगभग भर्ती का जो विज्ञापन है वो जारी हुआ था, जिसमें 15 PGT और 3 तदर्थ शिक्षक नियुक्त किया गया। अब मामला शुरू होता है कि बड़ी संख्या के अंदर तदर्थ शिक्षकों के सामने जीविका का संकट खड़ा हो गया, तो शिक्षक जनप्रतिनिधियों के माध्यम से उन्हें नियमित करने की मांग की गई। पिछले दिनों मुख्यमंत्री ने अफसरों से कहा कि शिक्षकों की सेवा समाप्त करने को लेकर विकल्प खोजा जा रहा है, उसके बाद बैठकों का दौर जारी रहेगा। अपर शिक्षा निदेशक माध्यमिक महेंद्र देव ने सभी जिला विद्यालय निरीक्षकों DIS को रिपोर्ट मांगी और जल्दी समीक्षा बैठक होगी। नीचे लिखा हुआ है कि भारांक न मिलने पर तदस्थ कहीं ना कहीं अदालत में लटके हुए हैं। मामला यह है कि सरकार TGT PGT के बाईस हज़ार पदों को लेकर अब कोई बीच का रास्ता निकालने वाली है। भर्ती होगी कि नहीं बाईस हज़ार रुपये, इसके बारे में तो दो से चार दिनों के बाद ही पता चलेगा, क्योंकि सरकार तदर्थ शिक्षकों के लिए कोई रास्ता खोज रही है अकॉर्डिंग टू मीडिया रिसोर्सेज। वहीं अगर बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में, माध्यमिक विद्यालयों के अंदर नई भर्ती के विज्ञापन को लेकर उत्तर प्रदेश के माध्यमिक विद्यालयों के अंदर नई भर्ती के विज्ञापन के बारे में बड़ी अपडेट देखने के लिए मिल रही है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को यहाँ से एक आदेश जारी कर दिया गया है, जिसके बारे में लगभग पाँच हज़ार के आसपास पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी होगा। UPSSSC के द्वारा यूपी के इंटर कॉलेज जूनियर क्लर्क भर्ती 2022 के लिए योग्य उम्मीदवारों के लिए ONLINE आवेदन शुरू करने के क्रम में यहाँ से जो तैयारियां वो शुरू कर दी गई हैं। अगर बात की जाए विभाग के नाम के बारे में तो माध्यमिक शिक्षा विभाग उत्तर प्रदेश देखने के लिए मिलता है। नौकरी के प्रकार की बात की जाए तो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग। पदों की संख्या पाँच हज़ार के समथिंग। अगर बात की जाए नाम के बारे में तो लिपिक आप सभी को देखने के लिए मिलेगी। यहाँ पे अगर बात की जाती वेतनमान के बारे में तो पाँच हज़ार दो सौ देखने के लिए मिलते हैं। ONLINE आवेदन आप सभी के होंगे। इसके अलावा स्टेट वाइज आप सभी की कैटेगरी वाइज जो यहाँ से जो वैकेंसी वो प्रसारित की जा रही है और जो भी स्थानीय अभ्यर्थी होंगे वही यहाँ से जो आवेदन है वो कर सकते हैं। इसके अलावा योग्यता की अगर बात की जाए तो उम्मीदवार किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से इंटरमीडिएट अथवा इसके समकक्ष उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा।
तो आप इसके लिए यहाँ से आवेदन कर सकते हैं। नीचे और भी जानकारी लिखी है एज लिमिट के बारे में, जैसा कि आप जानते हैं कि 21 से लेकर 40 वर्ष के अभ्यर्थी इसके लिए आमतौर पर आवेदन करते हैं। तो माध्यमिक विद्यालयों के अंदर एक और लिपिक भर्ती का जो विज्ञापन है वो आप सभी को देखने के लिए मिल रहा है, जिसके लिए आवेदन की प्रक्रिया बहुत जल्द शुरू हो रही है। वहीं दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर। आप जानते हैं कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती से B.Ed बाहर के मुद्दे के बारे में एक बड़ी अपडेट आज की तारीख में आपको देखने के लिए मिल रही है, जहां पर प्रतीक मिश्रा एंड अदर्स की तरफ से दाखिल याचिका पर आज की तारीख में आपको सुनवाई देखने के लिए मिलेगी। इस मामले की अगर बात की जाए तो 15/12/2022 आप सभी के सामने है और इसकी पल पल की लेटेस्ट अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से मिलेगी। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नुकसान आपका है, क्योंकि आप वीडियो कहीं और जाकर ढूंढेंगे, आपको मिलेगी पुरानी जानकारी। ऑथेंटिक, फ्रेश और न्यूज़ जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। पल पल की जानकारी आप सभी को देते रहेंगे। जो भी अपडेट निकलती है कोर्ट से वो भी ऑथेंटिक, क्योंकि सभी जगह यहीं से कॉपी करके मिलती है, कहीं पर नया नहीं मिलेगा आपको। लिखा हुआ है कि 16 फरवरी को याचिका दाखिल की गई थी, पहली सुनवाई हुई थी, आज 14 जुलाई को मामला लिस्टेड है। अगर बात की जाए तो ये कोर्ट नंबर 35 के अंदर सीरियल नंबर 44 पे लगा हुआ है। कब तक सुनवाई हो सकती है तो 12-1 बजे के बाद हो सकती है, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है कोई स्पेशल केस आ जाता है तो सुनवाई 3 बजे के बाद भी हो जाएगी, ठीक है। लेकिन जैसी सुनवाई होगी आपको जानकारी दी जाएगी कोर्ट के अंदर की, ठीक है। तो ऐसे में आज की तारीख में एक बड़ा बदलाव आपको ये भी देखने के लिए मिलता है कि विवेक वर्मा की बेंच आ चुकी है। पहले जो जजेस थे वो दूसरे थे, अब जो जजेस हैं वो दूसरे हैं। जब भी कभी जजेस चेंज होते हैं तो मामले भी चेंज हो जाते हैं, क्योंकि हर जज का अपना अप्रोच होता है इस मुद्दे को समझने का। तो फिलहाल इस बात को इतना ही सीमित रखा जाए, आगे जो भी जानकारी होंगी मैं आपको अवश्य दूंगा। लेकिन प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर अब अंतिम समय आ चुका है B.Ed बनाम बीटीसी के विवाद को लेकर, और जितनी जल्दी ये विवाद खत्म होंगे उतनी जल्दी भर्तियों को लेकर छात्रों की जो उम्मीदें हैं वो शुरू हो जाएंगी। क्योंकि B.Ed और बीटीसी के चलते सबसे बड़ा जो नुकसान होता है वो छात्रों को होता है कि भर्तियां नहीं आती हैं। सरकार इस मामले को और लंबा खींचती है, क्योंकि वो चाहती है कि जब तक हम इस मामले में लगे रहेंगे कोई छात्र भर्ती की मांग करेगा नहीं। फिलहाल ये बात हो जाती है B.Ed बनाम बीटीसी को लेकर। लेकिन इसी के साथ अगर बात कर ली जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है PET 2022 को लेकर। आप जानते हैं कि PET 2021 के अंदर भी एक मांग थी कि CUTOFF फिक्स कर दी जाए, ऐसा नहीं हो पाया, सरकार ने कहीं ना कहीं इस बात को नहीं सुना। फिर उसके बाद PET 2022 भी आ गया, उसमें भी अभी तक CUTOFF का कोई जिक्र नहीं किया गया है। और अगर इतिहास को उठाकर देखें तो लगता कम है कि वो ऐसा कुछ करेंगे। लेकिन यहाँ पे एक बड़ी अपडेट ये है कि PET के अंदर फिक्स CUTOFF लगाए जाने को लेकर छात्रों की ओर से एक याचिका दाखिल की गई थी 2021 के अंदर। अब 2022 का PET भी आ चुका है, तो छात्रों ने याचिका में संशोधन करते हुए PET 2021 और 22 के अंदर, मतलब ये है कि 21 वाला तो निष्प्रभावी हो गया है, अब PET 2022 वाले ही आपको देखने के लिए मिलेगा। उसी के आधार पर CUTOFF 55-60 को लेकर आज एक सुनवाई होने वाली है, जहां पर छात्रों की मांग है कि PET के अंदर एक फिक्स CUTOFF लगा दी जाए जो कि 55-60 हो, जिससे कि जो भी अभ्यर्थी यहाँ पे होते हैं उन सभी को चयनित होने का मौका मिले और जो भी संबंधित अभ्यर्थी यहाँ भर्ती के अंदर बैठना चाहते हैं उन सभी को यहाँ से एक बेनिफिट अवश्य मिले। ऐसा ना हो कि एक अभ्यर्थी बाहर दूसरा अभ्यर्थी अंदर। इन तमाम समस्याओं से बचने के लिए आज की तारीख में पीईटी को लेकर एक सुनवाई होने वाली है कोर्ट के अंदर, जहां पे पचपन साठ के बारे में मांग की जाएगी। जो भी अपडेट होगी आपको इस चैनल के माध्यम से देखने के लिए मिलेगी। आप क्या चाहते हैं कमेंट करके अवश्य बताएं। लेकिन वही दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है तीन नई भर्तियों के विज्ञापन, इसके अलावा यूपीएसआई दरोगा भर्ती को लेकर। अगर बात की जाए यूपीएसआई दरोगा भर्ती के बारे में तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा दरोगा भर्ती परीक्षा में गड़बड़ी के संबंधित मामले को लेकर अर्जी पर सुनवाई पूरी हो चुकी है। अब जो फैसला होगा 25 तारीख को सुनाया जाएगा। 2020 और 21 के अंदर आयोजित हुई दरोगा भर्ती परीक्षा को लेकर यहाँ से आरोपों के बीच में रिपोर्ट दर्ज करने वाली अर्जी पर सुनवाई होगी। सीजीएम रवि कुमार गुप्ता ने अर्जी सुनवाई के बाद में 25 जुलाई के आदेश सुरक्षित कर लिया था। बताया गया कि इस परीक्षा के अंदर अभ्यर्थियों के द्वारा तथ्यों व सबूतों पर पहली दस्ता में यह मामला देखने के लिए मिलता है कि भर्ती में भारी गड़बड़ी की आशंका पाई गई है। वहीं परीक्षा के दौरान एसटीएफ ने कई एफआईआर भी दर्ज की हैं। इन शॉर्ट ये है कि इसकी सुनवाई खत्म हो गई है। अब इस पर 25 जुलाई को अपना फैसला आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा। वहीं दूसरी तरफ बात की जाए कुछ तीन भर्तियों के बारे में, यहाँ पे भारतीय नौसेना के अंदर 200 पदों पर अग्निवीर भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ है। आवेदन करने के लिए यहाँ से आयु सीमा आप सभी के सामने लिखी हुई है। इसके अलावा शैक्षिक योग्यता साथ ही आप सभी के सामने नीचे ऑफिशियल वेबसाइट भी दी गई है। इसको आप सभी अपने आप से पढ़ लें, क्योंकि छोटी छोटी वैकेंसीज होती हैं, ज़्यादा समय इसको हम दे नहीं सकते। नीचे लिखा है कि वस्त्र मंत्रालय के अंदर उनतीस पदों पर विज्ञापन जारी हुआ है, कनिष्ठ बुनकर, वरिष्ठ मुद्रक और अन्य पदों के लिए। अगर आयु सीमा की बात की तो तीस वर्ष देखने के लिए मिलती है। पात्रता आपके सामने लिखी है। इसके अलावा आवेदन कब से शुरू हुए, क्या जानकारी वो भी लिखी हुई है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप सभी इस मुद्दे पर जाएं और जानकारी अवश्य ले लें। यहाँ पे आपके सामने ऑफिशियल वेबसाइट आ जाती है, जैसा कि आप सभी यहाँ से देख सकते हैं, W W dot handlooms dot N I C dot in. H P C P C L के अंदर दो सौ चौरानवे पदों भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ है। आयु सीमा पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, चौंतीस, सैंतीस देखने के लिए मिलती है। उम्मीदवार अभ्यर्थी इसके अंदर आवेदन कर सकते हैं। नीचे और भी जानकारी लिखी हुई है, साथ ही आपके सामने ऑफिशियल वेबसाइट लिखी है, इस पर जाकर आप सभी पूरी जानकारी ले सकते हैं। विभिन्न संस्थानों के अंदर नोटिफिकेशन जारी किए गए, उनके बारे में भी यहाँ पे कुछ जानकारियाँ लिखी हुई हैं। आप लोग क्या किया करें कि हिंदुस्तान के एक पेज के ऊपर तीन से चार भर्ती रोज़ बताई जाती हैं, उनको अवश्य देखा करें। कभी कभी काम की भर्ती भी निकल आती है। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें।